हेलो फ्रेंड्स, मैं इंजीनियर वीरेंद्र विश्वकर्मा बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel VeerBuildhouse में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। एक सिविल इंजीनियर civil engineer कब बनता है? बहुत अच्छी स्टडी करने के बाद उसको जॉब कब मिलती है? जब उसके पास स्किल पूरी हो, यानी कि स्किल उसके पास बहुत ही अच्छी होना चाहिए। आप लोग अक्सर students या फिर आप वर्किंग करते हैं, लेकिन स्किल कम होने की वजह से जॉब में कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, या फिर वो हाइक नहीं मिल पाती, वो ग्रोथ नहीं मिल पाती। अगर आप students हैं, Diploma in civil engineering किए हैं, आप ग्रेजुएट हैं, आप अगर एमटेक किए हैं, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा स्किल्स के बारे में मैं आज आपसे बात करने वाला हूं कि आप कैसे अपनी ग्रोथ कर सकते हैं। एक online internship के बारे में आपको बताऊंगा मैं, जिससे आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएगी और आप बहुत अच्छे से एक प्रोफेशनल तरीके से जॉब भी पा सकते हैं। हम पूरी डिटेल में समझेंगे, सीधा हम इसको अच्छे से समझ लेते हैं स्क्रीन पर जाकर। फ्रेंड्स, मैं बताने वाला हूं आपको वो internship जो है वो हो रही है ट्वेंटी फोर्थ मई से स्टार्ट, जो कि चलेगी आपकी एट्थ जून तक। टाइमिंग इसका है दस थर्टी ए एम से बारह थर्टी पी एम तक। ये देखिए यहाँ पर हंड्रेड परसेंट कैशबैक भी आपको मिल जाएगा। जो भी इसकी मिनिमम फीस रहेगी वो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर पूरी चीज़ें डिटेल ले सकते हैं और पता कर सकते हैं। और बहुत सारी इसमें एक्टिविटीज़ होंगी, क्वेश्चन वगैरह पूछे जाएंगे, जिससे आपको कैशबैक मिल सकता है, जिसका टाइम आपको पता है 24 से एट्थ जून। ये बैच फिफ्थ है, यानी कि इससे पहले फोर बैच निकल चुके हैं। और यहाँ पर जो फैकल्टी है बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस फैकल्टी है जो कि आपको ट्रेन करेगी। नो हाउ स्कूल है ये, जो कि कंडक्ट करा रहा है two weeks online civil certificate internship, यानी कि इसमें सर्टिफिकेट भी मिलेगी आपको। तो आप ये चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा है। और क्वेरीज तो जो भी हैं आप या इंक्वायरी बिल्कुल नीचे जाएं और कर ही लें, जिससे आपको इसके बारे में नॉलेज हो जाएगा। अगर हम बात करें इसके बारे में कि यहाँ पर कौन-कौन से कोर्सेस होंगे, तो मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पर कौन-कौन से कोर्सेस होंगे। यहाँ पर जो आपको बताया जाएगा तो फर्स्ट वीक जो रहेगा, यहाँ पर आपको सबसे पहले ट्वेंटी फोर्थ फाइव टू थाउजेंड ट्वेंटी को डेमो सेटअप रहेगा आपका, जिसमें आपको डेमो बताया जाएगा कि क्या होता है, किस टाइप से, यानी कि ये सिर्फ एक डेमो रहेगा। इसके बाद अगर हम बात करें ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर एग्जीक्यूशन स्किल्स के बारे में बताया जाएगा, ऑफिस स्किल जैसे कि साइट लॉजिस्टिक्स वगैरह क्या होता है, स्टॉक मैनेजमेंट क्या होता है, आईएएस वगैरह के बारे में आपको। फिर ऐसे 26, 27, 28, 29 ऐसा ही आपको इस वीक में 31 तक ऑफिस स्किल, सॉफ्टवेयर स्किल जैसे एक्सेल, गूगल शीट्स में किस टाइप से वर्क कर सकते हैं आप। उसके बाद अगर ऑफिस में बात करें तो इंजीनियरिंग ड्राइंग्स के बारे में, लेआउट और बाकी जो अदर सेटिंग वगैरह ड्राइंग्स होती है इनके बारे में आपको बताया जाएगा। अगर एग्जीक्यूशन स्किल्स की बात करें तो फाउंडेशन, रीडिंग, ड्राइंग की ड्राइंग में आप किस तरह से रीड कर सकते हैं, डिटेल जो हम सेक्शन है, प्लान, एलिवेशन सेक्शन हम किस तरीके से कर सकते हैं, आपको साइट की पूरी इमेजेस दिखाई जाएगी।
आपको बहुत अच्छे से वीडियोस के द्वारा आपको पूरी कि किस तरह से वर्क होता है एक साइट पर वो चीज़ें आपको सिखाई जाएगी। हर एक चीज़ आपको ऐसे डिटेल में बताया जाएगा जिससे आपको कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत नहीं आएगी। वीक सेकंड की बात अगर हम करें तो यहाँ पर एक छः से आपका अगर एग्जीक्यूशन स्किल्स की बात करें तो यहाँ पर फिर से आपको बीम्स के बारे में बताया जाएगा। जो टू है आपको टू सिक्स के बाद टू सिक्स में आपको स्लैब की ड्राइंग्स के बारे में, यानी कि बीम, कॉलम, स्लैब, फाउंडेशन, आपको यहाँ पर एक्सपर्ट सेशन जो मिलेगा यहाँ पर I S four five six के बारे में बताया जाएगा, जो स्ट्रक्चरल कंसल्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस है और आपको ये 15 टू 25 ईयर एक्सपीरियंस जो फैकल्टी है वो आपको यहाँ पर ट्रेनिंग देगी। ऑफिस स्किल्स की बात करें तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको सीखने के लिए हेल्पफुल होगी। अब आप इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और यहाँ पर पूरी जो फैकल्टीज हैं बहुत ही एक्सपीरियंस है, आपको बहुत ही ज़्यादा इसका एडवांटेज मिलने वाला है आपके कैरियर ग्रोथ के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि इसको ज्वाइन करें तो बिल्कुल इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां पर जाएं और इसको इंक्वायरी करें आप और फिर ज्वाइन कर सकते हैं। आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल मिलने वाला है और इसकी जो भी मिनिमम फीस है उसमें आपको कैशबैक भी मिलने वाला है। तो आप इंक्वायरी करें और जाएं, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। अगर और कोई क्वेरीज है तो आप हमें बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।